मॉर्निंग, बताइए।
गुड मॉर्निंग नेहा। देखिए, सबसे पहले कैश मार्केट में रिजल्ट आएंगे इक्सिगो के, चौथी तिमाही के रिजल्ट आएंगे, तो यहाँ पर खास ध्यान रखिएगा। इसके अलावा अगर आप देखें तो कल हमने देखा था कि भारती एयरटेल और Vodafone Idea की तरफ से नए टैरिफ लागू हो गए थे, आज वोडाफोन की बारी है। इसके अलावा IDFC first bank जहां पर बोर्ड की बैठक होगी, डिविडेंड पर विचार किया जाएगा और गोदावरी पावर एंड इस्पात यहाँ पर बायबैक की शुरुआत होगी। चौदह सौ रुपए के भाव पर टेंडर ऑफर के माध्यम से कंपनी बायबैक कर रही है। शोभा राइट्स इशू का आज आखिरी दिन है और राइट्स इशू यहाँ पर फोकस रखेंगे। इसके अलावा कुछ stocks है जहां पर आपको डिविडेंड का एडजस्टमेंट देखने को मिल सकता है। टाटा पावर छोटा सा ही डिविडेंड है, दो रुपए का, ज़्यादा इंपैक्ट नहीं है, लेकिन एसकेएफ इंडिया यहाँ पर एक सौ तीस रुपए का डिविडेंड है, तो यहाँ पर नजर रखिएगा। इसके अलावा रिकॉर्ड डेट है ई क्लर्क सर्विसेज की, जहां पर बायबैक का ट्रिगर है, अट्ठाईस सौ रुपए के भाव से टेंडर ऑफर के माध्यम से कंपनी बायबैक करने जा रही है। प्राइमरी मार्केट्स में हलचल काफ़ी ज़्यादा है। सबसे पहले बंसल वायर, यहाँ पर अगर आप देखें तो डे वन का अपडेट आया है, जिसमें अगर आप देखें तो कुल 1.76 टाइम्स का सब्सक्रिप्शन देखने को मिला और रिटेल कैटेगरी में अगर आप देखें तो अप्रॉक्सीमेटली ढाई गुने के आसपास का सब्सक्रिप्शन है। सिमिलरली एमक्योर फार्मा, यहाँ पर भी अगर आप देखें तो पहले दिन का जो सब्सक्रिप्शन का आंकड़ा है कुल 1.32 टाइम्स यहाँ पर सब्सक्रिप्शन देखने को मिला है। रिटेल कैटेगरी में अगर आप देखें तो 1.4 टाइम्स का सब्सक्रिप्शन आया है। बात करें बड़ी खबरों की तो G E T N D India, इस स्टॉक में लगातार एक्शन देखने को मिला है और खबर भी आ रही है कि ग्रुप कंपनी से आठ सौ नौ करोड़ के कुल दो ऑर्डर मिले, जहां पर अगर आप देखें तो ग्रिड सॉल्यूशंस मिडिल ईस्ट से दो सौ चौंतीस करोड़ का ऑर्डर मिला है और ग्रिड सोल्यूशन एस एस फ्रांस इससे पाँच सौ पचहत्तर, यानी कुल मिलाकर अगर आप देखें तो ग्रुप कंपनी से आठ सौ नौ करोड़ के दो बड़े ऑर्डर हैं, खास नजर रखिएगा। इसके अलावा HDFC bank, यहाँ पर आपको याद होगा काफी समय पहले खबर आई थी कि मित्सुबिशी यूएफजे फाइनेंशियल ग्रुप, इनकी सब्सिडरी कंपनी है एचडीबी फाइनेंशियल सर्विसेज, इसमें हिस्सेदारी खरीदना चाहती है। हालांकि अब ये मान रहे हैं कि ब्लूमबर्ग के माध्यम से जो खबर आई है कि इस हिस्सेदारी खरीदने में आपको डिले देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पर भी इंपैक्ट देखेंगे। रियल एस्टेट stocks में लगातार एक्शन है। ब्रिगेड एंटरप्राइजेस, यहाँ पर बेंगलुरु में आठ एकड़ का रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट जो है इसका कंपनी रीडेवलपमेंट करेगी और जिसके चलते अगर आप देखें तो जो ग्रॉस डेवलपमेंट वैल्यू इस प्रोजेक्ट से निकल कर आ रही है वो ग्यारह सौ करोड़ की है। इंडिया बुल्स रियल एस्टेट, यहाँ पर भी नजर रख सकते हैं, नाम बदलकर इक्विनॉक्स इंडिया डेवलपमेंट्स हो गया है और बड़ी कुछ बल्क डील्स हैं जिसमें यथार्थ हॉस्पिटल में प्लूटस वेल्थ मैनेजमेंट ने पच्चीस लाख यानी टू पॉइंट नाइन परसेंट हिस्सेदारी चार सौ पाँच रुपये सात पैसे के भाव पर बेची है। और इसी के सामने अगर आप देखें तो आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल म्यूचुअल फंड ने बीस लाख शेयर यानी टू पॉइंट थ्री परसेंट हिस्सेदारी चार सौ पाँच रुपये पे खरीदी है।
चलिए, ये तो रहे महत्वपूर्ण ट्रिगर्स और खबरें, लेकिन बताइए बहुत सारे क्यू वन बिजनेस अपडेट भी आ रहे हैं, तो अभी क्या अपडेट है?
हम्म देखिए, सबसे पहले वेदांता यहाँ पर अगर आप देखें तो काफ़ी लंबा विस्तारित है क्योंकि कंपनी बहुत डाइवर्सिफाइड है। तो अगर आप एल्यूमिनियम सेगमेंट में अगर आप बात करें तो उत्पादन तीन परसेंट बढ़ा है और लांजीगढ़ उत्पादन यहाँ पर अगर आप देखें तो छत्तीस परसेंट की बढ़त देखने को मिली है। जिंक इंडिया यानी हिंदुस्तान जिंक में जो इनका स्टेक है, इसमें अगर आप देखें तो माइन मेटल प्रोडक्शन में दो परसेंट की बढ़त देखने को मिली है, लेकिन सिल्वर उत्पादन जैसे कि हिंदुस्तान जिंक ने भी बताया था, सिमिलरली यहाँ पर भी आप देखें तो पिछले साल के मुकाबले सात परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिली है। ऑयल एंड गैस सेगमेंट यहाँ पर अगर आप देखें तो ऑपरेशनल जो अपडेट आया इसमें प्रोडक्शन सत्रह परसेंट घटा है ईयर ऑन ईयर है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर इसको देखना चाहिए। इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो बजाज फाइनेंस यहाँ पर आपको खास नजर रखनी चाहिए, क्योंकि डिपॉजिट्स अगर आप देखें तो 26 परसेंट बढ़कर बासठ हजार सात सौ पचास करोड़ हो गया है। टोटल एयूएम में आप देखें कितनी शानदार बढ़त देखने को मिली है, इकतीस परसेंट बढ़कर साढ़े तीन लाख करोड़ का आंकड़ा यहाँ पर देखने को मिला है। जो नई लोन बुकिंग्स हैं इसमें 10 परसेंट की बढ़त है पिछले साल के मुकाबले और नेट लिक्विडिटी सरप्लस यहाँ पर देखने को मिली है। कस्टमर फ्रेंचाइजी यहाँ पर भी ग्रोथ है। इसके अलावा बंधन बैंक कल स्टॉक में भी आपको एक्शन देखने को मिला था, अपडेट आया जहां पर लोन्स एंड एडवांसेस 22 परसेंट बढ़कर 1.25 लाख करोड़ देखने को मिले और जो टोटल डिपॉजिट्स हैं पहली तिमाही में इसमें 23 परसेंट की बढ़त देखने को मिली, 1.33 लाख करोड़ का आंकड़ा आपको देखने को मिला है। और रिटेल डिसबर्समेंट में करीब 19 परसेंट की बढ़त देखने को मिली है। जो कासा रेशियो है ये 37.1 परसेंट से घटकर 33.4 परसेंट हो गया है quarter on quarter. Suryoday small finance bank यहाँ पर भी आप नजर रख के चल सकते हैं, अपडेट बढ़िया ही लग रहा है जहां पर एडवांसेस में करीब बयालीस परसेंट की बढ़त देखने को मिली है, नौ हज़ार सैंतीस करोड़ साल दर साल। और इसके अलावा डिपॉजिट में भी बयालीस परसेंट की बढ़त देखने को मिली है, आठ हज़ार एक सौ सैंतीस करोड़ का आंकड़ा है। डिसबर्समेंट छियालीस परसेंट बढ़े और कासा रेशियो अगर आप देखें तो 20.1 परसेंट से बढ़कर 17.7 परसेंट हो गए हैं। और अंत में कोल इंडिया, यहाँ पर भी आप नजर रख के चल सकते हैं, क्योंकि पहली तिमाही में अगर आप देखें तो कैप्टिव और कमर्शियल कोल उत्पादन से कोयला उत्पादन जो है पैंतीस परसेंट की बढ़त यहाँ पर देखने को मिली है। सीधे तौर पर नहीं है क्योंकि एक कैप्टिव और जो कमर्शियल माइंस है एक्सेप्ट फॉर कोल इंडिया, इसका आंकड़ा यहाँ पर आया तो यहाँ पर भी आप फोकस करके चलेंगे।